वेल गाइस, हमारे कुछ भाई लोगों के कमेंट्स थे कि हम जो है amazon pay later को एडवांस में कैसे पे कर सकते हैं। मतलब मैं आपको समझाता हूँ, मतलब समझ लो कि जो सितंबर का महीना है वहाँ पे 15 से पहले, डेट 15 से पहले आपने कुछ भी amazon pay later का यूज़ करके ख़रीदा, उसके बाद उसको पे करना है आपको अक्टूबर के 5 तारीख को, आपको पता है, ठीक है। तो अब देखो 5 तारीख से पहले आप कैसे इसको पे कर सकते हो, जो भी आपने खर्चा किया हुआ है उसको आप कैसे एडवांस में पे कर सकते हो। तो इसके ऊपर बहुत सारे भाई लोगों के कमेंट्स थे, तो मैं सोचा कि इसके ऊपर क्यों ना एक वीडियो बना जाए। तो चलो देखते हैं कैसे हम जो है amazon pay later का जो ड्यू अमाउंट है उसे एडवांस में पे कर सकते हैं, ठीक है। लेकिन गाइस एक बात बता दूं कि छोटे बड़े ऑफर्स के बारे में सबसे पहले अपडेट देता हूं अपने Telegram चैनल पे, सबसे पहले वहां पे अपडेट आता है। तो उसके लिए अगर आपने उसको ज्वाइन नहीं करा, लिंक उसका डिस्क्रिप्शन में है, जल्दी जाओ ज्वाइन करो। और साथ ही साथ जो है हमारे चैनल पे बहुत सारे वीडियोस है, आपका कोई भी क्वेश्चन होना, आपका प्रॉब्लम मेरा सोल्यूशन, ठीक है। जल्दी जाओ डिस्क्रिप्शन में Instagram का लिंक है, फॉलो करो, मैसेज करो, कोई भी Queries हो वन टू वन जवाब दूंगा, ठीक है। और आपका भाई का एक ब्लॉग चैनल भी है, चाहो तो फॉलो कर सकते हो, लिंक इन द डिस्क्रिप्शन. तो चलो देखते हैं कैसे हम जो है amazon pay later का ड्यू अमाउंट को एडवांस में पे कर सकते हैं। तो without wasting time let get jump into the video. तो इसके लिए जो है हम Amazon ओपन कर लेंगे, सीधा amazon pay वाले सेक्शन में जाएंगे। अब यहाँ पे मेरे अभी कोई भी ड्यूज नहीं है, सारे के सारे मेरा क्लियर्स है। जितना देख सकते हो मेरा जो लिमिट है थर्टी थाउजेंड का लिमिट है, वो थर्टी थाउजेंड का थर्टी थाउजेंड ही यहाँ पे पड़ा हुआ है। अब मैं यहाँ पे आपको ओनली दिखाने के लिए कर रहा हूँ, ठीक है। Amazon pay later के ऊपर ही आपको टैप करनी है। टैप करने के बाद है ना आपके पास यहाँ पे आ जाती है ऑप्शन मेक पेमेंट का, ठीक है। तो इस पे आपको टैप करनी है। अब टैप करने के बाद आपके सामने देख सकते हो यहाँ पे जो है मेरा ओवर ड्यू वगैरह सब कुछ आपको दिखाएगा। देखो repayment of Amazon pay later due is only allowed with net banking, debit card and UPI, ठीक है। तो तीन तरह से आप यहाँ पे पे कर सकते हो, नेट बैंकिंग हो गया, डेबिट कार्ड हो गया या फिर यूपीआई, मतलब हर कोई पेमेंट से आप कर सकते हो। यही तीन पेमेंट जो है लोग बेसिकली यूज़ करते हैं, ठीक है। तो यहाँ देखो पे आउटस्टैंडिंग, पे करंट आउटस्टैंडिंग, यहाँ पे देखो ओवर ड्यू मेरा ज़ीरो है और यहाँ पे अपकमिंग ड्यू भी मेरा ज़ीरो है, ठीक है, सब कुछ ज़ीरो है। तो इसके लिए अगर मैं चाहूँ ना तो भी यहाँ पे पे नहीं कर सकता। जो पे नाउ का जो ऑप्शन है ना वो अभी देखो इनेबल नहीं है, ये डिसेबल है, ठीक है। कुछ भी अमाउंट अगर मैं डालता हूँ ना, देखो जैसे कि सौ रुपये यहाँ पे लिखा हुआ है, समझ लो कि मैं यहाँ पे हज़ार डालता हूँ, फिर भी जो है यहाँ पे इनेबल नहीं होता। लेकिन क्रेडिट कार्ड के जो केस है ना उसमें थोड़ा अलग है, आप एक्स्ट्रा भी डाल के रख सकते हो, लेकिन यहाँ पे ऐसा नहीं चलेगा, आप एक्स्ट्रा नहीं डाल के रख सकते। लेकिन अगर आपने जो है मतलब Advance payment करनी है, आपने यहाँ पे एक्सपेंड किया हुआ है, आराम से जो है अमाउंट डाल के सीधा पे नाउ पे क्लिक करके कर सकते हो, या फिर आपका जितना भी अमाउंट यहाँ पे शो कर देगा कि इतना आपका ड्यू है तो यहाँ पे आप पे कर सकते हो। अगर आज आप यहाँ से खर्च करते हो तो कल के डेट में 24 आवर्स के बाद है ना यहाँ पे अपडेट हो जाता है। उसके बाद यहाँ पे क्लिक करके आप पे नाउ पे क्लिक करके आपके सामने तीन ऑप्शन आएगा, यूपीआई, नेट बैंकिंग और डेबिट कार्ड। तीन ऑप्शन में से आपको चूज करनी है आप कौन से ऑप्शन में पे करना चाहते हो वो वाला ऑप्शन चूज़ करके आप जो है कर सकते हो। समझ लो कि आप मतलब नेट बैंकिंग से करोगे तो मतलब नेट बैंकिंग चूज़ करोगे, उसके बाद आपको नेट बैंकिंग का लॉगिन आईडी पासवर्ड डालना पड़ेगा और सीधा का सीधा वहाँ से पैसे आपके कट जाएंगे और यहाँ पे पे हो जाएगा। अब गाइस कुछ और इंपॉर्टेंट बातें आप जान लो, जो कि अगर आप एडवांस में पे कर रहे हो तो ये जानना बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। इसके अलावा आप मतलब कर नहीं सकते, अगर आप करोगे तो आप मतलब फंसोगे, ठीक है। तो इसके लिए ये बात है आप ध्यान में रखना। सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ यही है कि आप जब पे कर रहे हो ना तो समझ लो कि मतलब मंथ का एंड कौन सा है, पाँच को आपको पे करना है तो मंथ का एंड हो जाता है, समझ लो कि तीस को हो जाता है या फिर इकतीस को हो जाता है या फिर अट्ठाईस को हो जाता है, ठीक है। तो जिस दिन मंथ का एंड है ना उससे कम से कम एक दिन या दो दिन पहले ही आपको पे करने हैं। अगर मंथ का एंड हो जाएगा फिर आप सोचोगे कि मैं पाँच तारीख से दो दिन तीन दिन पहले करूंगा, दैट इज़ नॉट पॉसिबल, होगा ही नहीं, पेमेंट होगा ही नहीं, कट जाएगा, हो सकता है आपका कट जाए, उसके बाद आपको मतलब दिक्कतें आएगी, उसके बाद आपको कस्टमर को भी फ़ोन करना पड़ सकता है। तो इसके लिए आपको सबसे पहले देखो सत्ताईस अट्ठाईस मतलब पच्चीस के बाद तीस के अंदर ही आपको पे कर देने हैं, ठीक है। अगर आप एडवांस में पे कर रहे हो तो, या फिर अगर आप चाहते हो कि आपका जो है ऑटो रीपेमेंट से कट जाए तो कोई टेंशन नहीं है, आराम से पाँच तारीख को कटेगा, आप ऑटो रीपेमेंट सेट कर सकते हो। और कैसे amazon pay later को आप अप्लाई कर सकते हो उसके ऊपर मैंने वीडियो बना दिया है, आप देख सकते हो। साथ ही साथ जो है आप ऑटो रीपेमेंट कैसे सेट कर सकते हो उसके ऊपर भी अलग से वीडियो बनाया हुआ है, वो वाला वीडियो का लिंक भी आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, आप जाके देख सकते हो। और अगर पाँच को आपका पैसे कटता है तो आपके पैसे पे होने में मतलब यहाँ पे रिफ्लेक्ट होने में amazon pay later में दो से तीन दिन भी लग सकते हैं। अगर आपके पैसे पाँच तारीख को कट गए हैं और यहाँ पे अपडेट नहीं हुए तो आपको मतलब घबराने की कोई ज़रूरत नहीं है, दो से तीन दिन टाइम देना, आराम से आपके पैसे जो है रिफ्लेक्ट हो जाएंगे और आपका कोई चार्जेस भी एक्स्ट्रा नहीं लगेगा, ठीक है। तो आई होप आपको डिटेल में सब कुछ समझ आ गया होगा। गाइस एक बात देखो, मैं ना हर वक्त Amazon गिफ्ट वाउचर बिल्कुल फ्री में अर्निंग करता रहता हूँ और उसके ऊपर मैं वीडियोस भी बनाता रहता हूँ और उसको कैसे आप बैंक में ट्रांसफर कर सकते हो उसके ऊपर भी वीडियोस बनाता रहता हूँ। तो वो वाला वीडियो अगर आप देखना चाहते हो, आपके amazon pay बैलेंस में बहुत सारे बैलेंस है, उसको आप सेंड करना चाहते हो बैंक में तो आप देख सकते हो, वीडियो लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। और फ्री में Amazon गिफ्ट वाउचर अर्निंग करना चाहते हो, ढेर सारे एप्लीकेशन का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, आप जाके चेकआउट कर सकते हो। उन सभी एप्लीकेशन में साइन अप करो और एक एक रेफर के फाइव हंड्रेड रुपीज़ का आपको प्रॉफिट हो सकता है, Amazon गिफ्ट वाउचर मिल सकता है। थैंक यू वेरी मच. जय हिंद, जय भारत और वंदे मातरम।